वेलकम बैक टो नदर ब्लोगर के से आप सब और आई होब कि आप सब बढ़ी होंगे मस्ति में मज़े में होंगे आज है 24 दिसंबर 2020-22 और कल है 25 दिसंबर जो कि क्रिस्मस टे है तो कल का ब्लोग कुछ अलग ही रहेगा हो सकता है तो कहीं जाएंगे गोमने के लिए तो वह सा मंगरी का बड़े और आक्च्वली मंगरी कौन है आपको बीडियो में आगे पता चल जाए देंदिति मंगरी कौन है तो उसी के लिए आज ब्लोग बना रहे हैं उसी का बड़े सेलिबरेट करेंगे और भी बहुत सारे बातचीत होगा क्योंकि काफी दिन उस तो कोई ब्लॉग बगीरा आया नहीं था एक्चुली अभी ठंडे में प्रोब्लम हो रहे हैं तो उसके कारण ब्लॉग सुट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि जम नहाते तो भी ब्लॉग बनाते हैं अभी फिलाल ये मेरा स्वीडूल दिखाते हैं वह रूम का भी क्या है और कुछ दिर के बाद उसका इस्ति देखेंगा काफी मस्त लगएगा देखने में चल्ये चलते उस रूम में तो देखें ये रूम का भी फुलाल कुछ सिप इस तरह से है यहां परोपर आप सबीको पुरिंटर देखने को मिल रहा और सिस्टम है सिस्टम है सिस्टम बोर्ड भी है उधर लगा हुआ है ट्यू लाइट है कुछ क्या बोलते हैं वो टिक टॉप सूट करने के लिए रिल्स वगरा के लिए है इधर रिंग लाइट है यहां पर स्टैंड है और यह मेरा बुक्स कुछ पड़ा हुआ है चेर भी है लेकिन कुछ देर के बाद ये सारा कुछ हट जाएगा और बड़े सेलिब्रेट यहीं पे होने वाला है तो ये सारा कुछ हटाना पड़ेगा भी उस रूम में सिफ्ट करना पड़ेगा यहां पे बहुत अच्छे तरीके से भी डेकुरेट किया जाएगा काफी अच्छा लग होता है तो दोनों को मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है लेकिन कोई एक चीज को हम ब्रेक करके मतलब श्टडी को थोड़ा सा ब्रेक करी देते हैं और इसको निकाल देते हैं तो एक्चुली अभी काफी दो दिनों से इसी पर काम चल रहा है और काफी ज्यादा मैंने ready कर दिया लगबख एक दो दो चार जार पांच अलबं मतलब दो से तीन दिन में मैंने ready करके निकाल दिया और ज्यादा नहीं है लगबख एक दो तीन और अभी फिलहाल तीन को अर्जेंट एल्बम है जो कि मुझे निकालना है तो वह अराम से निकल जाएगा कोई उतनी बड़ी बात नहीं है लेकिन जब मतलब सारा एल्बम एक ही साथ आजाता है और सब को डेट दिना होता है सेम डेट पर तो काफी ज़दा प्रोब्लम हो जाता है थोड़ा सा प्रोब अभी जाके कोई फाइदा है नहीं और साथ में कुछ डेकोरेशन का समान भी लाना है तो सारा लेके आएंगे उसके बाद फिर आप सभी को दिखाएंगे फिर कुछ डेकोरेट होगा फूल और मस्ती आएगा मजा आने वाला है तो ब्लॉग को बिल्कुल लास्ट तक देख मेचे रहे हैं और सारा सामान हम ले आ चुके हैं । अलब 5 एक एक करना मतला समान को इस लम कर सामान टॉटल उस रूम में से डोगा उसके बादम डेकोरेट होगा काफ है ज्यादा मजा आएगा तो फिलाल आप लों कुछ देखिए डेकोरेशन का समान उसके बाद फिर हम आप सभी से मिलते हैं आप रूम डेकॉरेट करने के बाद तो यह है कुछ डेकॉरेशन का समान कि सारा जितना मेरे माइंड में था वो सारा कुछ हम लेके आ चुके हैं बस बच गया है कि खाना पिना वाला तो फिलाल उस रूम में रखा हुआ है जितना भी सुट्स वगेरा है कि केक यहां पहें थोड़ा से जलक दिखा सकते हैं आप सभी को केक का यह देखिए रेड वैलबेट है और है ब्दै है ऑजब अब यह कुछ कि गया देकोरेशन के बागी सभी किया दिखाते हैं तो मेरा कुछ करते है अच्छे से डेकोरेट उसके बाद फिर आप सभी को दिखाते हैं कितना खुबशूरत लगता है देखने में अभी फिलाल देखिलीजेंक इस तरह से लग रह तो यह देखिए रूम कैसा लग रहा है देखने में पूरा यह को आप सभी को सुनाई दे रहा हूँ है खाली-खाली सा बिल्कुल A to Z सारा समान उस रूम में सिफ्ट हो गया है कुछ दर के लिए और यह देखिए पूरा आपे क्राउंड देख रहे हैं येलो-येलो यहां प फिर से कोई बड़ी बात नहीं है तो आप लोग देखिए एक बार इसके बार डेखुरेट करेंगे तो फिर देखिएगा डेकुरेशन का भी हो यह देखिए पूरा खाली कि बिल्कुल उपर खाली ही नजर आएगा सारा कुछ में ने खुल दिया है सारा सारा सामान उसरूम में सिफ्ट हो गया अब करते हैं फटा-फट से इसको डेखुरेट उसके बाद फिर आप सब्सक्राइब दिखाते हैं यह देखिए कुछ बैलून सब यहां पर रखा हुआ है कुछ नहीं है बहुत सारा बैलून है काफ़ी खुब शुरत लग रहा है देखने में तो यह कुछ डेकॉरेशन है बल्कुम मस्त लग रहा देखने में आगे आप लोग उन देखा हुगा किस तरह से लग रहा थोड़ा भी देखिए कितना इंधास लग रहा देखिए हैं तो फाइनली सारा कुछ हो चुका है ए टूजेट रेडी अब जाने थोड़ा से फ्रेश होने के लिए रेडी होते हो उसके बाद के कटिंग होगा तो आ लगा के आए हैं तो ज्यादा लेट नहीं करेंगे अब केक कटिंग स्टार्ट होने वाला है थोड़ा सा आप सभी सोर्स देख लेजिए उसके बाद फिर आप सभी से मिलेंगे डालेट बारी साथी खतम होने के बाद कर दो झाल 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 झाल